नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Success Educator के यूट्यूब चैनल पे। आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे English का Syllabus, जो कि आपके क्लर्क के एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट रहता है। अ, हमारे एक सब्सक्राइबर ने पूछा था कि सर आप जो है English के Syllabus पे एक वीडियो बनाइए जो कि क्लरिकल के एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे English का Syllabus हम कोई पर्टिकुलर तो रहता नहीं है आपके जो हमीरपुर बोर्ड एग्जामिनेशन रहते हैं, लेकिन अगर आप previous year paper का एनालिसिस करें तो आपको पता चल जाएगा कि कैसे कैसे जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं English में। तो चलिए उनको जल्दी से हम डिस्कस कर लेते हैं। अब देखो, मैंने यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट कोड के जो है एग्जामिनेशन जो है उसमें जो है एनालिसिस किया, उसमें देखा कि किस किस बारे में जो है आपको क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो सबसे पहले मैं सबसे पुराने पेपर से बात करूँगा। ये ऑनलाइन मुझे उनकी वेबसाइट पर मिला पोस्ट कोड 484 के लिए, तो ये क्लरिकल के लिए है। इसमें देखो क्या पूछा गया था, इसमें आपको फिलिंग द ब्लैंक्स पूछे गए थे और दूसरा जो है एरर स्पॉटिंग। देखिए दोस्तों, जो आपके क्लरिकल के एग्जामिनेशन थे पहले वाले, जो पहले पहले हुए हैं, उसमें आपको उसमें आपको English जो है बहुत ही कम पूछी गई है, उसमें English बहुत ही कम पूछी गई है। लेकिन जैसे जैसे जो है यहाँ पे ईयर बाय ईयर चेंज होते गए तो यहाँ पे English का जो क्वेश्चन जो है यहाँ पे इसका पैटर्न जो है चेंज होता गया। तो क्वांटिटी जो है English के क्वेश्चंस की वो इंक्रीज़ होती रही है ईयर बाय ईयर। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे 484 ये लगभग जो है आपका 2016 या फिर 17 का एग्जामिनेशन आई थिंक। तो यहाँ पे देखेंगे आपको फिलिंग द ब्लैंक्स और एरर स्पॉटिंग आए हैं। अब देखो फिलिंग द ब्लैंक्स जो आते हैं ना आपको, ये आपको आते हैं या तो प्रेपोजिशन पे और या फिर आर्टिकल्स पे आएंगे, ओके, या फिर इसकी जगह आपको दे दिया जाएगा सेंटेंस कंप्लीशन। इसको सेंटेंस कंप्लीशन भी बोलेंगे क्योंकि यहाँ पे आपको एक ब्लैंक बॉक्स रहता है, उसको आपको फिल करना होता है। दूसरा जो पूछा गया था एरर स्पॉटिंग के बारे में, एरर स्पॉटिंग आपको पता है ये एक ये, ये मान लो पूरा सेंटेंस है, इसको छोटे-छोटे पार्ट में, चार पार्ट में डिवाइड किया गया होता है। यहाँ पे ए ऑप्शन होता है, ये बी होता है, सी होता है, एक आपका आगे डी होता है। तो आपने बताना होता है कि एरर किस वाले पार्ट में है। इस तरह से आप एरर स्पॉटिंग करते हो। तो यहाँ पे जो 484 पोस्ट कोड का एग्जामिनेशन हुआ था क्लरिकल का, उसमें ये दो चीज़ें पूछी गई थी और लगभग आपको जो है, अ, 5 से 6 क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए थे। तो ज़्यादा क्वेश्चन English से यहाँ पे नहीं आए थे। लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे, देखो 549 पोस्ट कोड का एग्जामिनेशन उसके बाद हुआ, उसमें आपके फिल इन द ब्लैंक्स पूछे गए, इसमें भी फिलिंग द ब्लैंक्स पूछे गए, यहाँ पे प्रेपोजिशन पूछी गई थी, राइट। आपको बेसिकली सेंटेंस कंप्लीशन करना आना चाहिए, चाहे आपको प्रेपोजिशन पूछे जाएं, आर्टिकल पूछे जाएं, या फिर जैसे भी आपको वर्ब या वर्ब भी पूछी जा सकती है, ठीक है, कि कौन सी वर्ब यहाँ पे यूज़ होगी। दूसरी बात, यहाँ पे भी एरर स्पॉटिंग पूछे गए थे उसके साल बाद। यहाँ पे सिनोनिम पूछे जाते हैं, अभी भी पूछे जाते हैं। ईडियम एंड फ्रेजेस, देखो दो नई चीज़ें इसके बाद इंप्लीमेंट हुई, दैट इज़ योर सिनोनिम और आइडियम एंड फ्रेजेस। देखो फिल इन द ब्लैंक्स और एरर स्पॉटिंग तो आपको पहले पूछा जाता था, ये अभी भी पूछा जाता है, लेकिन ये दो चीज़ें नई यहाँ पे आई हैं। अगला देखेंगे अगर आप 578 पोस्ट कोड, तो यहाँ पे देखो fill in the blanks same ही चीज़ है। और यहाँ पे देखो आपका जो एरर स्पॉटिंग वाला है वो अब क्वेश्चन नहीं आते, तो उसको आपने नहीं करना है। अभी तक कोई भी क्वेश्चन नहीं आ रहा है, एरर स्पॉटिंग का क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा आपको। एरर स्पॉटिंग के अलावा आपको ये करना है सिनोनिम एंड एंटोनिम्स दोनों, ठीक है। ईडियम एंड फ्रेजेस हर बार पूछा जाता है, करेक्ट द स्पेलिंग भी हर बार पूछा जाता है। ये तो आपका पक्का है कि 100% आपको यहाँ में से क्वेश्चन पूछा जाएगा। देखो ये तो हो गया आपका 578। अब 6 टू 7 पोस्ट कोड देख लो, इसमें भी स्पेलिंग पूछी गई है, इसमें भी सिनोनिम पूछे गए हैं, इसमें भी correct form of word fill in the blanks पूछे गए हैं, ठीक है। मैंने आपको बोला ना कि फिल इन द ब्लैंक्स पूछे जाते हैं, और यानी कि आपको सेंटेंस जो है कंप्लीट करना होता है दोस्तों। तो यहाँ पे इस पोस्ट कोड में देखो ये क्वेश्चन पूछे गए थे, करेक्ट मीनिंग पूछा गया था। करेक्ट मीनिंग का मतलब दूसरा ये भी होता है कि सिनोनिम पूछा गया था, उसका सिनोनिम क्या होगा, राइट। तो इस तरह के क्वेश्चन जो है आपको डायरेक्ट पूछे जाते हैं। अब रिसेंट का एग्ज़ाम 2019 में जो आपका हुआ था 692 पोस्ट कोड के लिए काफ़ी बच्चों ने एग्जामिनेशन दिया होगा। तो देखो इसमें भी स्पेलिंग पूछी जा रही है आपसे, इसमें भी एंटोनिम सिनोनिम पूछे जा रहे हैं, ये तो आपको करने ही करने हैं, यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा। प्रेपोजिशन करके जाना है ज़रूर। ईडियम एंड फ्रेजेस भी आजकल हर एक पेपर में पूछे जा रहे हैं, चाहे आप कोई भी एग्जामिनेशन ले लो, हमीरपुर बोर्ड के अंडर जो भी एग्जामिनेशन होता है उसमें सभी में ये जो है चीज़ें पूछी जा रही हैं। देन आपका वन वर्ड सब्सटीट्यूशन, राइट। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये पूछी जाती हैं। वन वर्ड सब्सटीट्यूशन कभी-कभी पूछे जाते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट है। तो कुल मिला के आपको ये छः टॉपिक कवर करके जाने हैं, इससे बाहर कुछ भी नहीं पूछा जाएगा, क्योंकि पिछले समय से काफ़ी समय से जो है अगर हम बात करें दो साल से एक ही जो है आपके टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, वो है आपके स्पेलिंग मिस्टेक्स, उसको करेक्ट करनी है, इंटोनिम्स एंड सिनोनिम्स, ठीक है। वर्ड्स के मीनिंग आपको पता होना चाहिए। एंटोनिम्स का मतलब होता है उसका विपरीत, उल्टा, वो आपको पता होना चाहिए। प्रेपोजिशन का आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है। जैसे कि आपकी प्रेपोजिशंस क्या क्या होती हैं, जैसे कि आपका होता है इज़ एम आर, ठीक है। देखो प्री पोजिशन, प्री पोजिशन इसकी जो है आप अगर आप इसको जो है तोड़ेंगे तो प्री पोजिशन, ठीक है, तो इज़ एम आर इस तरह के जो होता है वो हम प्रपोजिशन बोलते हैं। सिंस हो गया आपका, ठीक है। सेंटेंस कंप्लीशन में ये सब चीज़ें अगर आप जो देखेंगे प्रपोजिशन क्या होती हैं आपको पता चल जाएगा। नॉर्मली आपने रीडिंग करनी है, अगर आपकी रीडिंग अच्छी है तो इवन आपको प्रपोजिशन करने की ज़रूरत नहीं है, तो आपको सेंटेंस कंप्लीशन का पता चल जाएगा। ईडियम एंड फ्रेजेस आते हैं, एक या दो क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं ईडियम एंड फ्रेजेस से, ठीक है। मुहावरे जिसे आप बोलते हो, लोकोक्तियाँ हिंदी में, ठीक है। तो ईडियम एंड फ्रेजेस भी ज़रूर करने हैं। देन आपके वन वर्ड सब्सटीट्यूशन, यानी कि एक पूरा सेंटेंस लिखा होगा, उसका एक मीनिंग होगा वर्ड का, तो वो वहाँ पे ऑप्शन दिए गए होंगे, आपको उसका आंसर देना होगा वहाँ पे। तो दोस्तों ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपको English में, तो मैं बार बार कहता हूँ कि इन टॉपिक को ही पढ़ना और कोई टॉपिक आपको करने की ज़रूरत नहीं है। अब करने कहाँ से है ये आप कोई भी ग्रामर की बुक उठाइए, वहाँ से आप कर सकते हैं। ग्रामर कोई भी आप उठा सकते हैं दोस्तों, क्योंकि आपको अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए English की। English की ऐसा नहीं है कि आपको डायरेक्ट क्वेश्चन कहीं से पूछ लिया जाएगा। अब देखो एंटोनिम और सिनोनिम से क्या हमें करना है, हमें वोकेबलरी, इससे पता चलता है कि वोकेबलरी पूछी जा रही है तो हमें अपनी वोकेबलरी स्ट्रॉन्ग करनी होगी। तो इसके लिए आप न्यूज़पेपर फॉलो कर सकते हैं कोई भी, और या फिर रीडिंग करिए कोई भी चीज़ें। मेरा जो है आपको सजेशन है कि अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ सकते हैं तो उसे ज़रूर पढ़ें। उसके थ्रू जो है आप डेली के फोर या फाइव वर्ड्स को डेली पढ़ें, उसके थ्रू जो है आपकी वोकेबलरी ज़रूर इंक्रीज़ होगी, राइट। और स्पेलिंग्स भी इसको, इससे आपको स्पेलिंग्स भी आपकी अच्छी होंगी, क्योंकि आप जितना रीड करेंगे उतना ही आपका कॉम्प्रिहेंशन अच्छा होगा, उस, उससे आपकी स्पेलिंग्स करेक्शन जो है एबिलिटी बढ़ेगी, आपकी वोकेबलरी इंक्रीज़ होगी। तो ये तीन टॉपिक जो हैं आपको डायरेक्ट वहाँ से रीडिंग करने से ही हो जाएंगे। अगर हम बात करें प्रपोजिशन की, इसके काफ़ी जो है कम जो है रूल्स हैं दोस्तों। अगर आप वो रूल्स एक बार देख लेते हैं और उसके बाद जो है आप न्यूज़पेपर रीडिंग करते हैं तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। देखिए दोस्तों, English को इम्प्रूव करने में थोड़ा समय लगता है, समय तभी लगेगा अगर आप सीरियस नहीं हैं। अगर आप डेली करेंगे तो आपको इतना समय नहीं लगेगा, दो से तीन महीने में आपको अपने अंदर चेंजेस देखने को मिलेंगे। आप देखेंगे कि आप जो है सेंटेंस जो है बहुत ही ईजी वे में आप करेक्ट कर पा रहे हैं। तो ईडियम एंड फ्रेजेस को ये तो आपको लर्न करने ही होंगे जितने आप कर सकते हैं। प्रीवियस ईयर के जो है आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये तो कोई वो नहीं रहता कि कौन सा यहाँ पे पूछा जाएगा, लेकिन फिर भी जितना आप कर सकते हैं थ्री हंड्रेड टू फोर हंड्रेड जितने भी आप ईडियम एंड फ्रेजेस आप देख सकते हैं एग्जामिनेशन से पहले, वो आप ज़रूर करें। आफ्टर that आपका वन वर्ड सब्सटीट्यूशन, ठीक है, मैंने आपको बताया एक सेंटेंस दिया होगा, उसका आपका जो है मतलब वहाँ पे दिए गए होते हैं चार ऑप्शन, वो आपको सेलेक्ट करना होता है। कोई भी आप ग्रामर की बुक फॉलो करिए। अगर आपको अभी भी कोई दिक्कत है वो आप कमेंट डाउन मुझे करिए, या फिर आप मेरी Instagram आईडी पे मुझे आप फॉलोअप कर सकते हैं। I will give you the user name in the description box, you can comment me there. Okay, तो वहाँ पे आप मैसेज वगैरह कर सकते हैं आप मेरे को, कोई भी आपका डाउट रहेगा तो। ये जो है आपका English को लेकर है। तो इसके अतिरिक्त आपको कोई भी और वीडियोस चाहिए तो आप मुझे कमेंट डाउन कर दें। कोई भी आपका जो है सजेशन है, कोई भी आपका जो है आपको क्वेरी है, वो आप मुझे बता सकते हैं। तो ये है आज का वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद।